नमस्कार and I welcome to all of you in Global Lookout. दोस्तों, हाल ही में I2U2 आपने काफ़ी सुना होगा। ये एक दरअसल एक ग्रुप का नाम है। उसकी अब पहली समिट अभी हुई है चौदह जुलाई को। हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी भी इसमें पार्टिसिपेट किया था। वर्च ये समिट virtually हुई थी और इस समिट के बाद काफ़ी अनाउंसमेंट भी किया है सारे मेंबर्स ने इस समिट के। तो क्या है ये ग्रुप और क्या इसकी इम्पोर्टेंस है India के लिए, इस इस ग्रुप में होने से क्या फ़ायदा है और क्या नुकसान है, क्या चैलेंजेस है, ये सब का जवाब आपको मिलेगा इस वीडियो में। आपको बस एंड तक इस वीडियो में बने रहना है और अगर आपको लगे इस वीडियो ने आपके टाइम में कोई वैल्यू ऐड किया है तो आपको इस वीडियो को लाइक करना है, इस वीडियो को शेयर करना है अपने दोस्तों के साथ, वीडियो पे कमेंट करना है, फीडबैक देना है और चैनल को सब्सक्राइब करना है। तो 14 जुलाई को पहली मीटिंग होती है I2U2 के, virtually इस ग्रुप की मीटिंग होती है। क्या है ना, आई टू का मतलब है India और Israel और यू टू का मतलब है UAE और यूएसए। तो इन्हीं चारों के नाम पे इस ग्रुप का नाम रखा गया है I2U2। और इस ग्रुप का मेन एम है कोऑपरेशन करना in the field of infrastructure, technology, maritime security, trade और और भी इकोनॉमिक एरियाज में कोऑपरेट करना। अगर इसकी बैकग्राउंड की बात करें तो अक्टूबर 2021 में क्या होता है, चारों देश के जो फॉरेन मिनिस्टर्स हैं वो मिलते हैं, इस ग्रुप को बनाने का आइडिया सामने रखते हैं। उस समय इस ग्रुप का नाम रखा जाता है International Forum for Economic Cooperation. बाद में UAE के जो Ambassador थे India में वो इसको वो इसको कहते हैं ये एक ग्रुप एक वेस्ट क्वाड की तरह है। क्वाड का मतलब होता है फोर, यानी जो उस भी ग्रुप में चार मेंबर हो उसको कहते हैं क्वाड। तो इसीलिए इसको वो कह देते हैं ये वेस्ट क्वाड है। जैसे कि क्वाड है जो इंडो पैसिफिक का ग्रुप, इंडो पैसिफिक एरिया में जो ग्रुप है उसी की तरह ये वेस्ट एशिया वाले एरिया का क्वाड है। लेकिन अभी इसका जो फॉर्मल नेम है वो है I2U2। इसकी फर्स्ट virtual meeting हुई है 14 जुलाई को और इस मीटिंग में टोटल 2.3 बिलियन यूएसडी का इन्वेस्टमेंट India ने अट्रैक्ट किया है। तो ये काफ़ी एक पॉजिटिव न्यूज न्यूज़ है India के लिए। और इस 2.3 बिलियन में से 2 बिलियन का इन्वेस्टमेंट केवल 2 बिलियन यूएसडी का इन्वेस्टमेंट केवल UAE करेगा, जिसका इस्तेमाल करके India में बनाया जाएगा food park, जिसकी वजह से जो रशिया और यूक्रेन के वॉर के चलते जो food सिक्योरिटी की प्रॉब्लम क्रिएट हुई है उसको टैकल कर किया जा सकेगा। Food park बनाया जाएगा, इसके लिए पैसे देगा UAE, ठीक है, सब कुछ समझ में आ गया। लेकिन food park जो है वो होता क्या है? दरअसल होता क्या है ना गाइस कि जो food का प्रोड्यूस करना और फिर उसको मार्केट में ले आके बेचना, इन दोनों के बीच में काफ़ी स्टेजेस इन्वॉल्व होते हैं। तो ये स्टेजेस इन्वॉल्व जो होते हैं इसकी फैसिलिटी हर जगह हर, हर एक ही जगह पे हर चीज़ की फैसिलिटी होती नहीं है। तो इन सारे स्टेज को फैसिलिटेट करने के लिए एक एरिया बनाया जाता है, वहाँ पर जो सारी फैसिलिटी जो ज़रूरत होती है इस, इस इन स्टेजेस में वो इंस्टॉल की जाती है, ताकि जो लिंकेजेस है, बैकवर्ड लिंकेजेस और फॉरवर्ड लिंकेजेस फार्म्स का वो क्रिएट किया जा सके और सप्लाई चेन एक तरह से क्रिएट हो, ठीक है। तो यहाँ क्या होता है कि फार्मर्स अपना जो प्रोड्यूस है वो लेके आते हैं, उनसे वो ले लिया जाता है, सेग्रीगेट कर लिया जाता है और फिर उसको प्रोसेसिंग जो लगना है उसको प्रोसेस्ड किया जाता है food को, फिर उसको और अच्छे तरह से पैकिंग वगैरह सब कुछ करके और भी काफ़ी फैसिलिटीज़ होती हैं food park में, जैसे स्टोरेज की फैसिलिटी हो गई, फिर मार्केट से कनेक्शन होता है, तो ये सब प्रोवाइड किया जाता है food park में। तो food park कुछ नहीं है, एक वो एक एरिया है जहाँ पर सारी फैसिलिटीज़ प्रोवाइड की जाती है ताकि जो उसका फ़ायदा उठा सके फार्मर अपना सामान बेचने में और उसको फिर मार्केट में हम लोग इजीली सेल। तो इस तरह की फैसिलिटी बनाई जाएगी UAE के फंडिंग से और इसमें यूएसए और Israel भी अपना पार्टनरशिप करेंगे और अपनी टेक्नोलॉजी या फिर प्राइवेट सेक्टर्स के साथ कॉपरेट करेंगे। फिर इसके बाद जो यूएसए है वो भी कहता है कि हम भी 300 मिलियन का इन्वेस्ट करेंगे India में, India के रिन्यूएबल energy सेक्टर में। आपको आपको पता होगा India का जो रिन्यूएबल India का जो 2030 का टारगेट है 500 गीगावाट का रिन्यूएबल energy का कैपेसिटी डेवलप करना। तो ये जो इन्वेस्टमेंट है India को हेल्प करेगा इस चीज़ ये टारगेट अचीव करने में। और भी कुछ इंपॉर्टेंट हाईलाइट्स है जैसे जैसे कि सारे कंट्रीज जो है वो अब्राहम अकॉर्ड में अपनी जो कमिटमेंट शो करते हैं और जो सबका ये मानना होता है कि कॉपरेशन के थ्रू हम लोग जो अपना रिसोर्स जो है हम लोग के पास उसको मोबिलाइज करके हम लोग ग्रेट ग्रेटर अचीवमेंट पा कर सकते हैं। इसके बाद हर समिट की तरह लीडर्स अपने स्पीच देते हैं, अपना स्टेटमेंट देते हैं। पीएम मोदी कहते हैं कि अपने स्ट्रेंथ एक्सपर्टीज मार्केट को मोबिलाइज करके हम लोग स्पीड अप कर सकते हैं अपना जो एजेंडा है उसको और कंट्रीब्यूट कर सकते हैं ग्लोबल इकोनॉमी में काफ़ी कुछ। और इस अनसर्टेनिटी के टाइम पे ये बहुत ज़रूरी है। इसके बाद बाकी भी लीडर जो है अपना स्टेटमेंट देते हैं और एक फिर जॉइंट स्टेटमेंट आता है, आता है जिसमें सारे लीडर जो है वो अपना कमिटमेंट बताते हैं अब्राहम रिकॉर्ड को लेके और प्राइवेट कैपिटल को बढ़ाने की बात करते हैं और छह इंपॉर्टेंट सेक्टर में कॉपरेशन की बात करते हैं। कौन से छह इंपॉर्टेंट सेक्टर है? water हो गया, energy हो गया, ट्रांसपोर्ट हो गया, food हो गया, health हो गया और space हो गया। बिडेन कहते हैं कि जो food park में जो इन्वेस्टमेंट हम लोग कर रहे हैं इसके अंदर पोटेंशियल है कि अगले पाँच साल में ही जो टोटल प्रोडक्शन है India का food प्रोडक्शन उसको तीन थ्री फोल्ड इंक्रीज कर सके। इसके बाद मैंने अब्राहम रिकॉर्ड काफ़ी बार मेंशन किया, तो यहाँ आपका आप लोग के लिए अब्राहम रिकॉर्ड भी जान लेना जरूरी है। अब्राहम रिकॉर्ड क्या है गाइज कि कोई भी व्यक्ति जो थोड़ी भी जियोपॉलिटिकल की GEOPOLITICS की नॉलेज रखता होगा उसको वो यहाँ पर शुरुआत में जब मैं इसके मेंबर जब मैंने बताए होंगे I2U2 group के, तो वो काफ़ी शौक हुआ होगा कि Israel एक जो कि एक यहूदी कंट्री है और UAE जो एक की मुस्लिम कंट्री है, ये दोनों कंट्री आखिर एक साथ कैसे आ गई। तो ये गाइज ये पॉसिबल हो पाया है अब्राहम अकॉर्ड की वजह से। दरअसल होता क्या है कि अगस्त 2020 में बहरीन, UAE और Israel ये तीनों कंट्रीज़ मिलके एक अकॉर्ड साइन करते हैं जिसको मीडिएट करता है यूएसए। ये इस अकॉर्ड में दोनों कंट्रीज़ बहरीन और UAE Israel को रिकॉग्नाइज करती हैं और कहती हैं कि हम लोग आज से पीसफुल वे में डील करेंगे, एक दूसरे के साथ फ्यूचर में और कॉपरेशन करेंगे। उस समय ये एग्रीमेंट पूरी दुनिया को शॉक कर देता है। ये काफ़ी इम्पॉसिबल टाइप की चीज़ हो जाती है उस समय के हिसाब से। अभी भी ये काफ़ी जो मुस्लिम कंट्रीज़ है वो इसके खिलाफ हैं और ये ऐसा नहीं चाहते हैं, बट धीरे धीरे कई कंट्रीज़ ऐसी भी हैं जो Israel को रिकॉग्नाइज कर रही हैं। खैर जो भी हो, इस अकॉर्ड का वजह से Israel और UAE एक ग्रुप में आ पाते हैं। वापस आ जाते हैं गाइज अपने टॉपिक पे। I2U2 group की जो इम्पोर्टेंस है वो इसी बात से क्लियर हो जाती है कि सिर्फ पहले ही सबमिट में 2.3 बिलियन का इन्वेस्टमेंट India में आया है। 2.3 बिलियन का plus technology plus private sector, ये सब मोबिलाइज कर पाया है ये ग्रुप। तो इसकी इंपॉर्टेंस इसी से काफ़ी क्लियर है, क्लियर है। काफ़ी रिसोर्सेज है इनके पास, काफ़ी नॉलेज है, काफ़ी स्किल्स है, जिसको ये कॉपरेट करके काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स उससे पा सकते हैं। और India का ये फ़ायदा यही क्या है कि UAE और यूएसए ये सरप्लस फंड्स वाली कंट्री हैं जो जिसका पैसा India है अट्रैक्ट कर सकता है अपने और इन्वेस्टमेंट काफ़ी अच्छा रिसीव कर सकता है इस कंट्री से। India में क्या होता है गाइस, जो हाई टेक्नोलॉजीज होती हैं वो उसका प्रोडक्शन भी है, प्लस काफ़ी बड़ा मार्केट भी है India in टेक्नोलॉजीज को लेके। तो ये जो सरप्लस फंड्स वाली कंट्रीज हैं ये चाहे तो अपना पैसा इन्वेस्ट कर सकती हैं India में और उससे जो इंटरेस्ट है, जो फ़ायदा है वो ले सकती हैं। और India को इससे फ़ायदा होगा कि जॉब्स क्रिएट होंगी और टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र होगा तो उससे डेवलपमेंट होगी होगी और प्रॉस्पेरिटी आएगी India में। सबका एक विन विन सिचुएशन है। Israel का ये है कि Israel को एक पार्टनर मिल जाएगा, एक ग्रुप मिल जाएगा जिसके जिसमें सारे लोग उसको सपोर्ट कर रहे हैं। और UAE का रिकॉग्नाइजेशन जो है Israel के लिए वो काफ़ी बड़ी न्यूज़ है Israel के लिए। एक मुस्लिम देश का रिकॉग्नाइजेशन Israel को मिल जाना ये काफ़ी बड़ी न्यूज़ है। और साथ ही साथ India के साथ जो कॉपरेशन है वो भी काफ़ी बेनिफिशियल है Israel के लिए, इसमें कोई डाउट नहीं है। डिफेंस सेक्टर में अगर देखें तो India एक मार्केट की तरह उभर रहा है Israel के, Israel के वेपन्स के लिए। और हालांकि ये कहीं मेंशन नहीं है, लेकिन इस ग्रुप में पोटेंशियल है कि ये जो चाइना का इन्फ्लुएंस है वेस्ट एशियन कंट्रीज में उसको काउंटर कर सके। अगर आप लोग रिसेंट टाइम्स के डेवलपमेंट देखें तो चाइना का काफ़ी हैवी इन्फ्लुएंस देखने को मिला है वेस्ट एशिया एशिया कंट्रीज में। UAE के साथ इन लोग के पार्टनरशिप्स हैं, ईरान में प्रोजेक्ट्स हैं चाइना के, इस सबको काउंटर करने का पोटेंशियल है इस ग्रुप के अंदर, जो कि जरूरी है India के लिए भी। चाइना को काउंटर करना जरूरी है India के लिए भी। और साथ ही साथ ये जो ग्रुप है ये वेस्ट एशिया ओरिएंटेड है। ऐसे ग्रुप में India की मेंबरशिप होना ये एक तरह से रिकॉग्नाइजेशन है कि India जो है वो की प्लेयर है और मेजर सिक्योरिटी प्रोवाइडर बन सकता है इस एरिया के लिए या फिर पूरे वर्ल्ड के लिए। तो ये India की एक उभरती पावर का जो है रिकॉग्नाइजेशन है, इसको ऐसे हम लोग देख सकते हैं। ग्रुप में पोटेंशियल है कि अगर यह ढंग से कोऑपरेट करती है तो ये चार सबके लिए विन विन सिचुएशन क्रिएट हो सकती है। दरअसल सिचुएशन क्या है कि Israel के पास है टेक्नोलॉजी, UAE के पास है सरप्लस फंड और यूएसए के पास है टेक्नोलॉजी सरप्लस फंड और India के पास है स्किल्ड वर्कफोर्स और मार्केट प्लस जो प्रोडक्शन है वो भी धीरे धीरे बढ़ रहा है India का। ये सब जो क्वालिटीज़ है हर कंट्रीज़ की, ये वो इस ग्रुप को ग्रुप को कंप्लीट ग्रुप बनाती हैं। अगर चैलेंजेस की बात करें तो चाइना अभी भी बहुत बड़ा चैलेंज है इस ग्रुप के लिए। चाइना का जो इन्फ्लुएंस है ईरान में हो गया या UAE में हो गया या फिर Israel में हो गया, वो अभी भी काफ़ी ज़्यादा है। और ये भी आ, कहा जा सकता है कि इस ग्रुप को आ, इस ग्रुप को काउंटर करने के लिए चाइना, रशिया, पाकिस्तान और ईरान मिलके एक अलग ग्रुप क्रिएट कर ले, जिसकी वजह से बाद में प्रॉब्लम हो सकती है India के लिए। तो India को चाहिए कि वो इन कंट्रीज़ के साथ भी कोऑपरेट करे और बैलेंस्ड एक अप्रोच बना के रखे ताकि जो हॉस्टिलिटी जो है वो ना क्रिएट हो और इस ग्रुप के मेंबर होने की वजह से किसी और कंट्री से India के रिलेशन ना बिगड़ जाए। तो ये था पूरा guys video I2U2 group के बारे में। आई होप आपको ये पूरा वीडियो वीडियो अच्छा लगा होगा। तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, इस वीडियो में फीडबैक दीजिए कमेंट में और शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ जो करंट अफेयर से रिलेटेड टॉपिक में इंटरेस्ट रखते हैं और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। That's it for the video guys, have a nice day, take care.